हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त यहाँ पे यूपी बोर्ड का जो आपका सिलेबस कम हुआ है, जैसा कि दोस्त आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा या सुना होगा दोस्त कि यहाँ पे जो आपकी सिलेबस है उसमें बदलाव किया गया है, 30% सिलेबस को कम किया गया है। तो अब आपको पढ़ना क्या-क्या है इसके बारे में दोस्त मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। साथ ही दोस्त मैं बताऊंगा आपको कितने इकाई आपको कवर करने हैं और उसमें कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं। तो आज दोस्त यहाँ पे मैथ के मैं बताने वाला हूँ क्लास टेंथ के लिए जो आपका नया सिलेबस है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको एक एक चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। और दोस्त आपको एक चीज़ और बता दें, इसकी जो क्लासेस है वो भी दोस्त बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाली है। इसी चैनल पर दोस्त आपको एक तारीख से mathematics की क्लासेस देखने को मिलेंगी, जो कि दोस्त बहुत ही बेहतरीन तरीके से होगी। वीडियोज को अपने ग्रुप में शेयर करिएगा और इसका PDF पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, जिसका लिंक दोस्त मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ पे दोस्त बात करते हैं सिलेबस की, तो टोटल आपको सिलेबस में सात इकाई पढ़ने हैं। इकाई के नाम कौन-कौन से हैं और एक इकाई में कितने नंबर के हैं ये भी दोस्त यहाँ पे बताएंगे। तो सबसे पहला है आपका नंबर सिस्टम, जो कि संख्या पद्धति है। इसमें से आपके पाँच नंबर के पूछे जाएंगे। ये दोस्त 2021 के लिए है, UP board 2021 के लिए है mathematics का। उसमें आपका सिलेबस कितने आपको क्वेश्चन करने हैं, कहां-कहां से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्त सबसे पहले आपका नंबर सिस्टम, जैसा कि मैंने बताया, इसमें आपको पाँच अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेकंड है आपका बीजगणित अलजेब्रा, जिसमें से आपके टोटल अट्ठारह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सबसे ज़्यादा दोस्त जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपके अलजेब्रा के ही पूछे जाएंगे। वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए चैप्टर है ये, ये जो आपका इकाई है वेरी इंपॉर्टेंट है। अभी दोस्त आपको डिटेल में बताएंगे कि आपको अलजेब्रा में क्या-क्या पढ़ने हैं, कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, जो कि new syllabus के अकॉर्डिंग जो आपका यहाँ पे थर्टी परसेंट सिलेबस को कम किया गया है उसके बारे में दोस्त यहाँ पे हम आपको एक-एक चीज़ें अच्छी तरीके से समझाएंगे। अगला दोस्त यहाँ पे देखते हैं निर्देशांक ज्यामिति, जिसमें से आपको पाँच नंबर का पूछा जाता है। उसके बाद आता है ज्योमेट्री, ज्यामिति है वो आपका बारह नंबर से, ट्रिग्नोमेट्री है आपका त्रिकोणमिति वो आपका दस नंबर से, मेंसुरेशन वो भी आपका दस नंबर का पूछा जाएगा, सांख्यिकी और प्रोबेबिलिटी ये आपका दस नंबर का पूछा जाएगा। टोटल मिला के दोस्त आपका सत्तर नंबर का रिटन एग्जाम होता है, ये आप सभी लोगों को पता होगा। तीस नंबर आपका प्रोजेक्ट कार्य का होता है और जो सत्तर नंबर का होता है उसमें से आपका न्यूनतम अंक होता है जो आपका वो तेईस अंक होता है, और जो तीस नंबर होता है प्रोजेक्ट का उसमें आपका न्यूनतम नंबर जो होता है वो आपका दस होता है। टोटल आपको मिलाकर हंड्रेड में से तैंतीस मार्क लाने होते हैं पासिंग मार्क के लिए।
ठीक है, तो आशा करते हैं सभी स्टूडेंट को समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से मैं आपको क्या बता रहा हूं। अब दोस्त लेके चलते हैं आपको कौन से इकाई, मैंने अभी आपको इकाई बताया, अब इकाई में आपको कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और उस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, इसके बारे में भी दोस्त यहाँ पे डिटेल से बताएंगे। तो यहाँ पे दोस्त आप देख रहे हैं जैसा कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण शैक्षिक सत्र 2020-21 में विद्यालयों में समय से पठन पाठन का कार्य न हो पाने की स्थिति में समय विचारोपरांत विषय विशेषज्ञों की समिति द्वारा निम्नवत 10% पाठ्यक्रम कम किए जाने की यहाँ पे अनुशंसा की गई है। यहाँ पे दोस्त हम बताएंगे सबसे पहले अलजेब्रा में आपको पढ़ना क्या है। इकाई अगर अलजेब्रा की बात करें, बीजगणित की बात करें, तो इसमें आपका सबसे पहला चैप्टर है बहुपद। क्या है दोस्त? बहुपद है सबसे पहला चैप्टर जो कि आपको पढ़ना है। अब दोस्त यहाँ पे बहुपद में कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं, तो सबसे पहला टॉपिक है बहुपद के शून्यांक, दूसरा टॉपिक है द्विघात बहुपदों के गुणांकों और शून्यांकों के मध्य संबंध, तीसरा टॉपिक है आपका वास्तविक गुणांक तथा बहुपदों वाले के लिए विभाजन, एल्गोरिथम का कथन तथा उस पर सामान्य प्रश्न। ये आपको तीन टॉपिक एल्जेब्रा से कवर करने हैं। अब दोस्त यहाँ पे अगले यहाँ पे पॉइंट की ओर चलते हैं, वृत्त की और वृत्त की स्पर्श रेखा या स्पर्श बिंदु। इसमें आपको दो पॉइंट है, पहला है वृत्त की स्पर्श रेखा और स्पर्श रेखा से होकर जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। सेकंड है आपका किसी बाह्य बिंदु से खींची गई दो स्पर्श रेखाएं लंबाइयां बराबर होती हैं। ये आपके वृत्त, वृत्त की स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु से आपका क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा। अगला दोस्त यहाँ पे बात करते हैं समांतर श्रेणी। समांतर श्रेणी में कौन-कौन से यहाँ पे टॉपिक पढ़ने हैं आपको, तो समांतर श्रेणी के एनवे पद की व्युत्पत्ति, एनवा पद का फुल प्रूफिंग। और दोस्त आपको बता दें जो क्लासेस आपकी चलने वाली है उसमें आपको टोटल फुल प्रूफिंग मिलेगा। जितने भी आपको फॉर्मूले होंगे एक एक फॉर्मूले का दोस्त फुल प्रूविंग एकदम कॉन्सेप्ट के साथ क्लियर दोस्त, एक एक चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगी, जो कि आपका नया बैच स्टार्ट हो रहा है 1 अगस्त से। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्त, वीडियोज को अपने ग्रुप में शेयर करिएगा ताकि दोस्त अधिक से अधिक स्टूडेंट लोग यहाँ पे जुड़ सके और दोस्त क्लासेस को बहुत ही बेहतर यहाँ पे बनाएंगे। अगला दोस्त यहाँ पे आपको जो टॉपिक पढ़ना है, यहाँ पे बात कर रहे थे टॉपिक का, तो सबसे पहले यहाँ पे व्युत्क्रम पढ़ना है, समांतर श्रेणी के एनवे पद का व्युत्पत्ति करना है और समांतर श्रेणी के प्रथम पद, प्रथम पद का व्युत्पत्ति करना है कि प्रथम पद a plus n minus one into d जो फार्मूला आया वो आपका कहाँ से बना। एक एक दोस्त यहाँ पे एक एक पॉइंट समझाएंगे अच्छी तरीके से। अगला दोस्त एन पदों का योग, एन पदों का योग का जो फार्मूला होता है ये आपका बना कैसे, ठीक है, इसके बारे में दोस्त यहाँ पे हम डिटेल से इसकी जो व्युत्पत्ति है बहुत ही अच्छी तरीके से दोस्त कराएंगे। अगला है सामान्य जीवन पर आधारित प्रश्नों को हल करने के लिए इसका अनुप्रयोग, इसका अनुप्रयोग भी आता है। जैसे आपने अनुप्रयोग की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं कि आपने किसी किसी ने आपको दे दिया कि एक से दस तक की संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए, तो ये आपके दैनिक जीवन में आधारित प्रश्न हो गए, वेरी इंपॉर्टेंट है। एक एक पॉइंट आपको समझाएंगे मैजिक की तरह दोस्त, आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अगला दोस्त यहाँ पे बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्री की, इकाई फाइव पे आते हैं ट्रिग्नोमेट्री। तो ट्रिग्नोमेट्रिक का एक सर्वसमिका आप सभी लोग जानते होंगे, क्लास नाइन्थ में पढ़े भी होंगे, sine square theta plus cos square theta equal to one. इसका स्थापित करना तथा इसके अनुप्रयोग। अनुप्रयोग का मतलब क्या है दोस्त, यहाँ पे अनुप्रयोग का मीन्स ये है कि sine square theta plus cos square theta equal to one, इससे रिलेटेड आपको जितने क्वेश्चन बनने हैं वो कराएंगे। स्थापित का मतलब क्या है, इसका भी हमें यहाँ पे व्युत्पत्ति करना है कि जो sine square theta plus cos square theta equal to one आया, ये आपका कैसे आया, इसके बारे में भी दोस्त हम यहाँ पे डिटेल से आपको बताएंगे। एक एक चीज़ मैंने आपको बताया है, एक एक चीज़ फुल प्रूफिंग के साथ यहाँ पे देखेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से दोस्त क्लासेस जब चलेगा बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लासेस को चलाएंगे। और जितने भी स्टूडेंट हैं हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि दोस्त इसी तरह के वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अभी दोस्त ये आपका mathematics का है, बहुत ही जल्द आपका सभी विषयों का सिलेबस मैं यहाँ पे अपलोड कर दूंगा। अगला दोस्त यहाँ पे बात करते हैं प्रायिकता की, प्रोबेबिलिटी की। तो इसमें पढ़ना है आपको प्रायिकता की सैद्धांतिक परिभाषा, एकल घटना पर आधारित सामान्य प्रश्न पत्र, ठीक है, सामान्य प्रश्न जो आपके हैं घटना पर आधारित, जैसे आप किसी कॉइन को उछालते हैं दो बार या पांच बार उछालते हैं तो उसमें हेड आने की कितने चांसेस हैं और टेल आने की कितने चांसेस हैं, तो इससे किसी सहायता से, प्रोबेबिलिटी की सहायता से हम ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। अगला दोस्त यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे तो दोस्त मैंने आपको सात इकाई बताया। अगला दोस्त यहाँ पे संख्या पद्धति के बारे में जानते हैं, वास्तविक नंबर, ठीक है, इससे पढ़ते हैं यहाँ पे यूक्लिड विभाजन प्रमेय और अंकगणित का आधारभूत प्रमेय, उदाहरण जैसे under root two, under root three, under root five, अपरिमेय, परिमेय, ये सभी संख्याएं जो हैं इसके बारे में दोस्त हम यहाँ पे पढ़ेंगे वास्तविक संख्याएं में। जब भी क्लासेस चलेगा, और आपको बता दें जो आपका फर्स्ट लेसन होगा क्लासेस का वो होगा ट्रिग्नोमेट्री। आप सभी लोग एक बार रिपीट करके आइएगा, एक बार क्वेश्चन करिएगा, कॉन्सेप्ट सबसे पहले चलेगा दोस्त, कुछ दिन आपका कॉन्सेप्ट चलेगा। कॉन्सेप्ट में आपको क्या क्या मिलेगा, फॉर्मूले का फुल प्रूफिंग कैसे आपको, क्यों आपको हर एक चीज़ों का सवाल वहाँ पे मिलेगा। और इसका PDF पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक दोस्त मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। आप वहाँ जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, PDF दोस्त वहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे इसको संख्याओं का सत्यापन, परिमेय संख्या का शांत अशांत आवर्ती दशमलव पदों के रूप में निरूपण, वेरी इंपॉर्टेंट दोस्त ये आपका चैप्टर था जो कि बीजगणित। अब आते हैं दोस्त यहाँ पे इकाई सेकेंड बीजगणित, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। इसमें आपको जो लेसन है वो है आपका चैप्टर का नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। इसमें पढ़ना क्या क्या है, दो चरों में रैखिक समीकरण युग्म और रैखिक युग्म का ग्राफीय विधि से हल। ठीक है, वीडियो दोस्त लंबा होगा क्योंकि मैं आपको एक एक चीज बता रहा हूं, क्योंकि एक एक चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आप देखिए कौन कौन से आपके टॉपिक पढ़ने हैं, कौन कौन से लेसन में कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, कितने इकाई आपको कवर करने हैं। टोटल आपको सेवन इकाई कवर करने हैं और इकाई में कितने आपके लेसन हैं और लेसन में कितने टॉपिक है, इन सभी चीज़ों को आप नोट डाउन जरूर करिएगा और PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिएगा। यहाँ पे दोस्त अगला है एक रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि। ठीक है, इसमें कोई भी आपका समीकरण है रैखिक समीकरण, उसको आप बीजगणितीय विधि से कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें हम इस सभी चीज़ों को देखेंगे। अगला देखेंगे प्रतिस्थापन विधि। आपने देखा होगा प्रतिस्थापन, आपने जो मानते हैं वहाँ पे प्रतिस्थापित करते हैं, उन सभी सवालों को यहाँ पे करेंगे बीजगणितीय के अंतर्गत, यहाँ पे दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के अंतर्गत। अगला है विलोपन विधि और दूसरा है वज्र गुणनखंड विधि। जो आपका गुणनखंड ना हो वो आपका किससे होता है, वज्र गुणनखंड विधि। एक एक चीजें दोस्त आपको अच्छी तरीके से बताएंगे, आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही क्लियर रहेगा। यहाँ पे दोस्त जीरो से एडवांस लेवल तक की आपको मैथ पढ़ाएंगे, जो कि यूपी बोर्ड के लिए दृष्टि से 2020-2021 के लिए आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है 2021 के लिए। अगला दोस्त यहाँ पे देखते हैं द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण से यहाँ पे देखते हैं तो सबसे पहले आपने देखा होगा मानक समीकरण a x square plus b x plus c, a is not equal to zero. द्विघात समीकरण और द्विघात सूत्रों द्वारा गुणनखंड द्वारा पूर्ण वर्ग बनाकर हल निकालना, कैसे इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, इसमें हम इन सभी चीज़ों को सीखेंगे। और द्विघात समीकरण का विव्यक्तिकर और मूल, जिसे विव्यक्तिकर हम क्या बोलते हैं, d, d equal to formula होता है b square minus four a c. इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से देखेंगे और उनके मूलों के प्रकृति के बीच में संबंध, द्विघात समीकरण के दिन प्रतिदिन उपयोग अनुप्रयोग तथा इन पर आधारित इबारती प्रश्न। ठीक है, इन सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छी तरीके से देखेंगे। अगला दोस्त यहाँ पे देखते हैं इकाई थ्री में रेखा।
ठीक है, इसमें हम देखते हैं निर्देशांक ज्यामिति में सबसे पहला चैप्टर है रेखा, जिसमें हम निर्देशांक ज्यामिति की अवधारणा को पढ़ेंगे, रैखिक समीकरण के ग्राफ को देखेंगे, दूरी का सूत्र देखेंगे, विभाजन सूत्र देखेंगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र देखेंगे। इसमें आपको इन्हीं टॉपिक को पढ़ना है। अगले दोस्त यहाँ पे बात करते हैं ज्यामिति की, जो कि दोस्त आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर जो होने वाला है ज्यामिति। कुछ चीज़ें दोस्त ऐसी हैं जो कि आपके दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट है 2021 के लिए, तो उन सभी चीज़ों को मैं पहले कवर कराऊंगा ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। लेकिन दोस्त आपको साथ-साथ हमारे साथ-साथ क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। जब दोस्त आपको क्लासेस चले या आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन दूंगा हल करने के लिए। आप मेहनत करिए ताकि दोस्त 2021 जो आपका यूपी बोर्ड का एग्जाम है उसमें आप अच्छे मार्क्स ला सकें। अगला दोस्त यहाँ पे जैसा कि बताया ज्यामिति त्रिभुज, इसमें बात करेंगे। पहला पॉइंट है आपका त्रिभुज की एक भुजा के समांतर खींची गई इस रेखा त्रिभुज की शेष दो भुजाओं के समान अनुपात में विभाजित करती है। आपने ये प्रमेय है, ठीक है, ये जितने प्रमेय हैं आप इसको सॉल्व करेंगे, एक एक प्रमेय का फुल प्रूफिंग कराऊंगा। त्रिभुज की किसी भी आप एक भुजा है उसके बीच में अगर आप लंब डालते हैं तो जो भुजा होती है वो दोनों ही समान होती है, ठीक है, समान रूप में विभाजित होती हैं। इसका फुल प्रूफिंग कराऊंगा मैं। यहाँ पे अगला पॉइंट है त्रिभुज की दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। अगला पॉइंट है यदि दो त्रिभुज में संगत भुजाओं का एक युग्म अनुपातिक हो और आंतरिक कोण बराबर हो तो त्रिभुज की त्रिभुज जो होते हैं वो आपके समरूप होते हैं। अगला है, अगला टॉपिक जो पढ़ने हैं, यदि दो त्रिभुज में संगत कोणों का एक युग्म बराबर हो और उनकी संगत भुजाएं अनुपातिक हो तो त्रिभुज जो होते हैं वो आपके समरूप होते हैं। कैसे होते हैं दोस्त? समरूप होते हैं। ये जो आपका सिलेबस कटा हुआ है वो दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि पढ़ना है आपको, जो कि 2021 में आपको एग्जाम देना है, तो इन्हीं टॉपिकों को आपको पढ़ना है। अगला दोस्त यहाँ पे है एक त्रिभुज का कोण दूसरे त्रिभुज के संगत कोण के बराबर हो तो उसकी संगत भुजाएं अनुपातिक हो तो त्रिभुज क्या होगा, समरूप होगा। अगला पॉइंट है यहाँ पे यदि समकोण त्रिभुज के समकोण वाले शीर्ष से कर्ण पर लंब डाला जाए तो लंब रेखा के दोनों ओर त्रिभुज परस्पर और मूल त्रिभुज के समरूप होते हैं। अगला पॉइंट है समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात संगत भुजाओं के वर्गों के समानुपाती होता है। अगला दोस्त यहाँ पे है एक समकोण त्रिभुज के कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्ग के योगफल के बराबर होता है। आपने देखा होगा कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो ये आपको फुल प्रूफिंग करना है वहाँ पे। अब एक एक चीज़ें को दोस्त यहाँ पे बताएंगे बहुत ही अच्छी तरीके से, जैसा जितने चीज़ें आप देख रहे हैं सभी चीज़ें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग एकदम बेहतरीन क्लास होगा दोस्त। एक अगस्त से आपकी क्लासेस जो हैं वो नियमित रूप से यहाँ पे स्टार्ट की जाएंगी। इसी चैनल पे मिलेगा, जिसका मैं आपको टाइम बता दूंगा कि आपको कितने बजे से यहाँ पे क्लासेस जो हैं वो चलेंगी। अगला दोस्त यहाँ पे देखते हैं, अगली जो यहाँ पे है रचनाएं, जिससे हम पढ़ना है यहाँ पे रचनाएं, दिए हुए रेखाखंड का दिए हुए अनुपात में विभाजन करना, ये आपका आंतरिक से है। अगला है यहाँ पे एक वृत्त के बाहर स्थित एक बिंदु से उस पर स्पर्श रेखाओं की रचना करना। अगला है यहाँ पे एक दिए गए त्रिभुज के समरूप एक त्रिभुज की रचना करना। जितने दोस्त यहाँ पे बता रहे हैं सभी आपको पढ़ने हैं। अब आते हैं दोस्त यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री पे। तो सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्री का परिचय पढ़ेंगे, यहाँ पे इंट्रोडक्शन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री पढ़ेंगे। यहाँ पे समकोण त्रिभुज के न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात जीरो अंश 90 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात और त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान जैसे 30 degree, 45 degree, 60 degree, 0 degree, 90 degree और उनके बीच में संबंध। तो ये आप जो आप एंगल देख रहे हैं, जो आपका जैसे आपने देखा होगा साइन थर्टी, साइन सिक्सटी, इन सभी का भी मैं फुल प्रूफिंग कराऊंगा, कैसे आपका मान आता है, साइन थर्टी का मान कैसे आता है, साइन सिक्सटी का मान कैसे आता है, एक एक चीज़ें दोस्त बहुत ही अच्छी तरीके से मैं कराऊंगा। अगला दोस्त यहाँ पे सेकंड है त्रिकोणमिति सर्वसमिका, जिसमें हम पूरक कोणों के त्रिकोणमिति अनुपात को जानेंगे। यहाँ पे इस टॉपिक को हम कवर करेंगे। अगला दोस्त यहाँ पे बात करते हैं हाइट एंड डिस्टेंस, ये भी आपका ट्रिग्नोमेट्री के ही अंतर्गत आता है हाइट एंड डिस्टेंस, जिसमें हम उन्नयन कोण, अवनमन कोण, ऊंचाई एवं दूरी पर साधारण प्रश्न और जिसमें प्रश्नों को दो समकोण त्रिभुज से अधिक नहीं होना चाहिए। आपने देखा होगा बस आपके जो समकोण त्रिभुज बनेंगे वो दो से अधिक नहीं बनेंगे। जब भी आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो टेंथ क्लास की है, इसमें आपका यही है कि उसमें आपका दो ही एंगल बनेंगे, लेकिन दोस्त हायर लेवल पे आप देखेंगे दो से तीन आपके बनते हैं। ठीक है, इन सभी चीज़ों को हम बाद में वहाँ पे देखेंगे और भी अच्छी तरीके से। और उन्नयन अवनमन कोण केवल 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री होना चाहिए। जब भी आपको क्वेश्चन मिलेगा उसमें आपका जो उन्नयन कोण दिया रहेगा, अवनमन कोण दिया रहेगा, उसमें आपका 30, 45 और 60 डिग्री, इन सभी के अलावा कोई भी एंगल वहाँ पे नहीं दिया होगा। ठीक है, इन सभी चीज़ों को आप विशेष ध्यान रखेंगे। अगला दोस्त यहाँ पे मेंसुरेशन, जो कि आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है। यहाँ पे मेंसुरेशन, इसमें हम पहले लेसन से बात करते हैं। इसमें पहला चैप्टर हमें पढ़ना है मेंसुरेशन में, इकाई सिक्स में वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। तो वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल में हमें पढ़ना है वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त के त्रिज्य खंड तथा वृत्त खंड का क्षेत्रफल, उपयुक्त समतल आकृतियों के संयोजन का क्षेत्रफल। प्रश्न केवल केंद्रीय कोण जैसे 60 डिग्री, 90 डिग्री और 120 डिग्री के होंगे। ये आपका वृत्त है, कोई वृत्त है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है या उसके आकृतियों का संयोजन का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो इन सभी चीज़ों को हम इसमें पढ़ेंगे। अगला लेसन है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे? इसमें पढ़ेंगे किन्हीं दो संयोजित, दो द्वारा संयोजित समतल आकृतियों द्वारा पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयनन, आयतन घन, घनाभ गोला, अर्धकार, अर्धगोला और लंबवृत्तीय बेलन, शंकु, शंकु छिन्नक आदि, इन सभी चीज़ों को हम पढ़ेंगे। सेकेंड पॉइंट में पढ़ेंगे एक तरह के धात्विक ठोस का दूसरे में परिवर्तन करने से संबंधित प्रश्न तथा दूसरे मिश्रित प्रश्न, ठीक है, जिसमें आपको मिश्रित प्रश्न होंगे, दो भिन्न तरह के ठोसों का संयोजन से संबंधित प्रश्न होंगे और इससे अधिक आपके नहीं होंगे इसमें। अगला चैप्टर यहाँ पे बात करते हैं दोस्त सांख्यिकी। सांख्यिकी में आपको क्या क्या पढ़ना है, वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वेरी इजी चैप्टर है, दस नंबर का टोटल आपको पूछा जाता है। इसमें से यहाँ पे वृत्ति आंकड़ों का माध्य, माध्यिका तथा बहुलक और संचयी बारंबारता ग्राफ वेरी इंपॉर्टेंट है, दस नंबर का पूछा जाता है, वेरी इजी है, बहुत ही अच्छी तरीके से दोस्त यहाँ पे हम कराएंगे। अगला दोस्त यहाँ पे अगर हम बात करें अंक विभाजन की, आप ये तो प्रोजेक्ट कार्य है, ठीक है, आप सब लोग देखिएगा प्रोजेक्ट कार्य है, आंतरिक मूल्यांकन का है, ये आपका पंद्रह अंक का है, जिसमें आपको बहुत सी चीज़ें देखने को मिलती हैं। प्रोजेक्ट कार्य का टोटल आपका पंद्रह नंबर का है और टोटल मिलाकर आपका कितना हो गया तीस नंबर का, ठीक है। प्रोजेक्ट कार्य का आपका पंद्रह नंबर है, आंतरिक मूल्यांकन का आपका पंद्रह नंबर है। आंतरिक मूल्यांकन के अंतर्गत जैसे आपका अटेंडेंस, आपकी जो आपके क्लास में जो आपकी वैल्यू है, कैसे आप रहते हैं, सभी आपका उसमें काउंट होता है, एक एक चीज़। तो आशा कर आज की दोस्त इसमें हम इतना ही जो आपका syllabus है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो आशा करते हैं सभी स्टूडेंट को syllabus अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपकी क्लासेस जो हैं बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने वाली है। और जो और भी जो आपका सब्जेक्ट है जैसे कि विज्ञान, साइंस है आपका, और यहाँ पे बहुत सी चीज़ें हैं, हिंदी है, इंग्लिश है, सभी यहाँ पे आपका विषय का syllabus बहुत ही जल्द इसी चैनल पर देखने को मिलेगा। तो वीडियो को दोस्त आप शेयर ज़रूर करिएगा ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ सके। धन्यवाद।